Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India students. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे RRB Pharmacist के क्वेश्चन पेपर की, जो कि साल 2019 में हुआ था। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, RRB Pharmacist की कुछ ही समय बाद वैकेंसीज आने वाली हैं, तो हमने एक इनिशिएटिव लिया है कि 2019 का पेपर यहां पर हम डिस्कस करें। पार्ट टू ऑलरेडी हो चुका है, पार्ट थ्री में हम टॉप टेन क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो 2019 में आ चुके हैं। सो, अगर आप तैयारी कर रहे हैं और आपका फ्रेंड सर्कल तैयारी कर रहा है तो जरूर शेयर करिएगा। यस, तो चलिए अब यहां पर डिस्कस करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन पूछा गया है mode of transmission of pertussis. Pertussis का मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है? देखिए, पर्ट्यूसिस को वूपिंग कफ के नाम से भी जानते हैं और ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इंफेक्शन से रिलेटेड है। वूपिंग कफ मतलब इसमें पेशेंट का जो ब्रीथ है, जो सांस लेने का वो है, वो वो वूप की तरह हो जाता है। तो ऑप्शन है कि मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होना चाहिए पर्ट्यूसिस का, आपका vector transmission through contaminated water, droplet infection या फेको ओरल। तो याद रखिएगा जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन है पर्ट्यूसिस का वो होता है हमारा droplet infection. Yes, mainly pertussis को हम वूपिंग कफ के नाम से भी जानते हैं and it is related to the respiratory tract infection. इसमें जो पेशेंट है, जो आपका मरीज है, वो वूप की तरह उसको कफ होता है, वो खांसता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां पर, time required to measure the Mantoux test. मतलब यहां पर पूछा गया कि मॉन्टुक्स टेस्ट के लिए कितना टाइम हमें चाहिए होता है। मॉन्टुक्स टेस्ट क्या है? मॉन्टुक्स टेस्ट आपका ट्यूबरक्लोसिस को आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है, याद रखिएगा ट्यूबरक्लोसिस को, टीबी मैं यहां पर क्लियर करूंगा। तो यहां पर पूछा गया है 24 to 48 hours, 48 to 72 hours, 10 to 12 hours और 2 टू 4 आवर्स। सो जो मॉन्टुक्स के लिए हमें टाइम चाहिए होता है वो चाहिए होता है 48 से 72 घंटे का। यस, अब थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन से समझ लेते हैं। याद रखिएगा मॉन्टुक्स टेस्ट को हम मेंडल मॉन्टुक्स टेस्ट के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, और ये मैं कह सकता हूं ट्यूबरक्लोन सेंसिटिविटी टेस्ट या प्यूराक्यूट टेस्ट या पिरक्यूट टेस्ट या पीपीडी टेस्ट के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये चीज मैं क्लियर करूंगा। ठीक है, तो यहां पर मैंने अगर आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि मॉन्टुक्स टेस्ट किसके लिए होता है, ट्यूबरक्लोसिस को आइडेंटिफाई करने के लिए। क्लियर है, कितना टाइम चाहिए ये भी चीज क्लियर हो गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the ओरल पोलियो वैक्सीन। देखिए फार्मासिस्ट एग्जाम के लिए वैक्सीन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। वैक्सीन और इसका क्लासिफिकेशन और इसका एग्जाम्पल, अगर आप मेनली फार्मासिस्ट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, तो ये टॉपिक तो छोड़कर ही मत जाइएगा, क्योंकि कई बार इसी से बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। मैं क्लियर करूंगा। तो यहां पर जैसे पूछ लिया ओरल बीसीजी, जिसको हम बैसिलस कालमेट गुएरिन के नाम से जानते हैं, ठीक है, टैब, सॉक वैक्सीन या सेबिन। तो यहां पर पूछा ओरल पोलियो वैक्सीन। वैक्सीन तो आपको पता है इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए दी जाती है, ठीक है। जैसे अभी आपने देखा होगा कोरोना वायरस में कोविशील्ड वैक्सीन इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए उस डिजीज से, तो यहां पर ओरल का है सेबिन वैक्सीन। तो अब हम यहां पर थोड़ा सा और डिटेल में जान लेते हैं तीनों तरह की वैक्सीन के बारे में। बैसिलस कालमेट गुएरिन जो है ये हमारा लाइव एटीन्यूटेड वैक्सीन होता है, लाइव एटीन्यूटेड कई बार पूछा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। और बीसीजी वैक्सीन हमारा ट्यूबरक्लोसिस के अगेंस्ट यूज किया जाता है। बीसीजी वैक्सीन जो है ये ट्यूबरक्लोसिस के अगेंस्ट यूज किया जाता है। वहीं पर टैब वैक्सीन जो है इसका नाम क्या बोला गया, टैब क्यों बोला गया? क्योंकि ये आपका typhoid, paratyphoid A and paratyphoid B के लिए इसको यूज किया जाता है, टैब इसको इसलिए बोला गया। थर्ड है हमारा इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन, ठीक है, क्लियर है। आईपीवी के नाम से जाना जाता है, डॉक्टर जॉनस सॉक ने इसको डिस्कवर किया था, या इसको सॉक वैक्सीन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये तीनों वैक्सीन हमारे यहां पर क्लियर हो गई। एक और पॉइंट बताऊंगा मैं, DPT vaccine, yes DPT vaccine, DPT vaccine बहुत इंपॉर्टेंट है। Now next है the following are the standard tuberculosis drug except. यहां पर पूछा गया है कि कौन से हमारी ट्यूबरक्लोसिस ड्रग है, एक्सेप्ट आ गया तो नहीं है, याद रखिएगा। तो मैं आपको इसको एक ट्रिक के साथ याद करा देता हूं, याद रखिएगा, मैं यहां पर क्लियर करूंगा। जो नहीं है वो है हमारा क्लोरोमाइसिन, क्लोरोमाइसिन हमारा नहीं है। The following are the standard tuberculosis drug. अब कई बार एक ड्रग भी मैं यहां पर बता देता हूं, पी आर आई ई एस, ठीक है, ये याद रखिएगा जरूर, ठीक है, पायराजीनामाइड, पायराजीनामाइड, पायराजीनामाइड याद रखिएगा, ये ट्यूबरक्लोसिस की ड्रग है, ठीक है। उसके बाद रिफैम्पिसिन, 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 ठीक है। Isoniazid, isoniazid, E for ethambutol, E for ethambutol, ठीक है, इथामब्यूटॉल। उसी के बाद S for streptomycin, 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 clear करूंगा, स्ट्रेप्टोमाइसिन, याद रखिएगा, पॉइंट क्लियर हो जाना चाहिए। सो ये हमारी ट्यूबरक्लोसिस में यूज की जाती है। चलिए नेक्स्ट, अब यहां पर बात यह आती है कि वैकेंसीज तो आ रही है सर, पर हमें यह नहीं पता कि हम कहां से शुरू करें, किस तरह से पढ़ें, कहां से हमें डेली क्लासेस मिले। तो मैं यहां पर एक चीज बता दूं, Pharmacy India ने all India pharmacist batch live किया है, जहां पर आप अपनी किसी भी स्टेट, किसी भी गवर्नमेंट की, mainly state government, central government की आप तैयारी कर सकते हैं, जिसमें डीएसएसबी, आरआरबी सारे कोर्सेज का आपको प्रिपरेशन कराया जाएगा। इसमें live classes, test series, previous year question papers, expert guidance, सारी चीजें आपको इसमें मिलने वाली है। यस, आपकी कोई भी क्वेरी है फार्मासिस्ट से रिलेटेड तो आप इस नंबर पर जरूर कॉल कर कर पूछ सकते हैं और Pharmacy India Mobile App जरूर डाउनलोड करें अपनी तैयारी के लिए। चलिए आगे बात करते हैं। यहां पर पूछा गया है कॉम्बिनेशन ऑफ ट्रिपल एंटीजन, इनमें से कौन सा यहां पर ट्रिपल एंटीजन का कॉम्बिनेशन है? तो याद रखिएगा, मैं यहां पर क्लियर करूंगा भाई, ना तो ईसीजी है, ना टैब है, ना बीसीजी है, तो हमारा ट्रिपल एंटीजन का कॉम्बिनेशन होता है डीपीटी, ठीक है, याद रखिएगा। इसको डी टैब के नाम से भी जाना जाता है, क्यों? क्योंकि देखिएगा D for diphtheria, D for diphtheria, D for diphtheria denote कर रहा है यहां पर। पी क्या डिनोट कर रहा है? पी डिनोट कर रहा है पर्ट्यूसिस, पी डिनोट कर रहा है पर्ट्यूसिस, ठीक है। उसके बाद टी कर रहा है टेटनस, टेटनस, ठीक है, टेटनस डिनोट कर रहा है, क्लियर है। डीपीटी, तो ये ट्रिपल एंटीजन का कॉम्बिनेशन होता है। चलिए उसी के बाद नेक्स्ट बात करूंगा, the time interval between infection of suspected person and the appearance of signs and symptoms. सीधी सी बात है, वो टाइम गैप पूछा गया है जब उसको इंफेक्शन हुआ, इंफेक्शन होने के बाद वो टाइम और जब उसको सिम्टम्स आने शुरू हुए, उसके बीच के समय को क्या कहा जाएगा। क्वारंटीन तो भाई ये होता है विदाउट एनी सिम्टम्स की आया और बीमार, भाई क्वारंटीन कर दिया, बहुत बार सुना भी होगा। रिकवरी पीरियड, रिकवरी पीरियड तो मतलब क्या होता है कि रिकवर कर लिया, साइन एंड सिम्टम्स हो गए, आ गए, रिकवर कर रहा है। इंक्यूबेशन, इंक्यूबेशन, यस, इंक्यूबेशन में क्या होता है, समय लगता है कि हाँ अब सिम्टम्स आएंगे, that is your incubation, yes that is your incubation period, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट है हेपेटाइटिस, बी का रूट ऑफ ट्रांसमिशन क्या होता है, मतलब हेपेटाइटिस बी जो है वो किसके थ्रू फैलता है, ठीक है। यहां पर ओरल, पोटेंशियल, फेकोरल और कंटेमिनेटेड वाटर, ठीक है। देखिए यहां पर ये जो पोटेंशियल वर्ड है ये आपको यहां पर ये डिनोट करता है कि एक तो बहुत सारे कॉजेस हैं, बहुत सारे कॉजेस हैं। दूसरा पोटेंशियल का यहां पर एक और चीज बोला गया कि कुछ ऐसे भी मेनली, मेनली रूट्स होते हैं जैसे इन्फेक्टेड निडल्स भी हो सकता है, ठीक है, सेक्सुअल ट्रांसमिशन के थ्रू भी फैल सकता है। तो यहां पर हमारा आंसर जो बनेगा वो पोटेंशियल बनेगा, ठीक है, पोटेंशियल बनेगा, याद रखिएगा। उसी के बाद नेक्स्ट है टाइफाइड फीवर का मोड ऑफ ट्रांसमिशन। अब यहां पर एक और पूछा जा सकता था कि कॉजेटिव एजेंट क्या है, तो सेल्मोनेला टाइफी होता है, सेल्मोनेला टाइफी होता है, याद रखिएगा, सेल्मोनेला टाइफी होता है, सेल्मोनेला टाइफी, सेल्मोनेला टाइफी होता है, ठीक है, टाइफाइड का कॉजेटिव एजेंट, ठीक है। इंट्रावीनस, ओरल फेकल, रेस्पिरेटरी और ड्रॉपलेट बताइएगा यहां पर। तो यहां पर that is your orofecal. Orofecal क्या डिनोट करता है? फीकल ओरल रूट, या also called oral faecal route और ओरोफिकल रूट। इसमें क्या है, ठीक है, it is a route जहां पर जो पैथोजेंस है वो फीकल पार्टिकल्स के थ्रू पास हो सकते हैं। That is यहां पर pathogens in faecal particles pass from one person to the mouth of the another person, ठीक है, that is orofecal route, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट है causative organism of diphtheria. Diphtheria का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है, क्लियर कीजिएगा। That is your mycobacteria, streptococcus, Corynebacterium diphtheria या स्टेफाइलोकोकस। देखो यहां पर आपको आंसर ही सजेस्ट कर रहा है कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरिया, ठीक है, क्लियर है, पॉइंट क्लियर। देखो सिंपल सी बात है, कई बार आंसर में ही या क्वेश्चन में ही आंसर छिपा होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंक्यूबेशन पीरियड पूछा गया मीसल्स का। मीसल्स का इंक्यूबेशन पीरियड कितना होगा? 1 टू 7 डेज, 7 टू 14 डेज या 14 टू 21 डेज या 21 टू 28 days. What is the incubation period? तो मैं यहां पर क्लियर करूंगा, मीसल्स का जो इंक्यूबेशन पीरियड होगा वो 7 टू 14 डेज होगा। सो स्टूडेंट्स यहां पर हमने पार्ट 3 कवर किया है RRB Pharmacist 2019 का। बहुत ही जल्द हम 2019 का फोर्थ पार्ट लेकर आने वाले हैं। आप अपनी तैयारी जारी रखिए, रिवीजन करना चालू कर दीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन किसी भी समय आ सकता है। और अपनी तैयारी के लिए Pharmacy India ऐप जरूर डाउनलोड करें और Telegram Group जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। याद रखिएगा लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और ये सब पीडीएफ आपको वहां पर भी मिल जाएगी। अच्छे से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। टिल then, जय हिंद।